हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे और अपनी केयर करते रहिएगा। फ्रेंड्स आज हम लोग TGT mathematics के जो syllabus के बारे में डिस्कस कर रहे थे, उसी syllabus में ही हम लोग अलजेब्रा के पोर्शन में determinant और matrix के बारे में थोड़ा सा देखेंगे। जो भी matrix है, matrix का syllabus एंड जो है determinant का syllabus क्या है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। Determinant, ओके। तो इसमें हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है वो आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग syllabus की बात करें तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, matrix का कॉन्सेप्ट, जो भी matrix होगी उस matrix का कॉन्सेप्ट क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Matrix का कॉन्सेप्ट क्या है, इस कॉन्सेप्ट के अंदर ही क्या-क्या चीज़ें आ जाती हैं, इसकी डिफिनीशंस आ जाती हैं, ओके। और इस डिफिनीशन के साथ साथ सबसे पहले क्या आती है कॉन्सेप्ट में, डिफिनीशन आती है और उसका रिप्रेजेंटेशन। अगर matrix दिया हुआ है तो matrix दी हुई है तो matrix का रिप्रेजेंटेशन क्या है, उसको किस चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं। That is, कहने का मतलब यह है कि अगर कोई भी matrix है उसको हम लोग दिखाएँगे क्या, उसका नोटेशन क्या होगा, matrix का नोटेशन, ओके। तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे। जैसा जैसा मैं बोल रहा हूँ आप लोग उसको क्या कीजिए, कॉपी पे नोट करते रहिएगा कि syllabus एक्चुअली में, क्योंकि हिंदी में जो syllabus दिया हुआ है वो बड़ा ही क्या है, उसको समझने में थोड़ा सा दिक्कत होगी। तो ये हो गया matrix का नोटेशन क्या है। अब फिर इसके बाद कोई भी अगर matrix दी हुई है, ये है matrix, और matrix का ऑर्डर क्या है, क्या है इस matrix का ऑर्डर हम लोग देखेंगे। ऑर्डर का मतलब होता है जनरली अगर कोई भी matrix दी हुई है इस तरीके से, तो जो matrix है वो कितनी है, टू क्रॉस टू की है या थ्री क्रॉस थ्री की है, तो ये क्या होता है, ऑर्डर होता है। अगर कोई matrix इस तरीके से लिखी हुई ए बी और ये सी और डी, तो ये क्या है, ये टू क्रॉस टू matrix की है, that is दो कॉलम है और दो रो है, ओके। तो इस तरीके से इसके ऑर्डर को हम लोग देख सकते हैं। फिर क्या है, matrix की इक्वलिटी के बारे में हम लोग देखेंगे। इक्वलिटी मीन्स क्या है कि कोई भी दो अगर matrix बराबर होती हैं तो उनको बोलते हैं वो matrix क्या है, बराबर है, इक्वल है, तो वो हो जाती है इक्वलिटी। फिर इसके बाद क्या है, टाइप्स ऑफ matrix के बारे में हम लोग देखेंगे। क्या देखेंगे, types of matrix, okay, types of matrix जितनी भी हैं, स्क्वायर, स्क्वायर matrix है, रेक्टेंगुलर matrix है, स्केलर matrix है, डायगोनल matrix है, वो सारी matrix के बारे में, बारे में हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे और उनके कॉन्सेप्ट को देखेंगे। जीरो matrix भी है। फिर इसके बाद आता है ट्रांसपोज। जीरो matrix का मतलब होता है जनरली जीरो अगर कोई भी matrix दी हुई है, जीरो matrix, एक होती आइडेंटिटी matrix, एक होती जीरो matrix. जीरो matrix में होता क्या है, चाहे जितने ऑर्डर की कोई भी matrix हो उसके सारे एलिमेंट्स जो होते हैं, रो के एलिमेंट्स एंड कॉलम के एलिमेंट्स क्या होते हैं, वो जीरो होते हैं, ओके। आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद हम लोग देखेंगे ट्रांसपोज ऑफ matrix. अगर कोई भी matrix, कोई भी ए, ये क्या है, ये कोई स्क्वायर matrix दी हुई है, ये एक, ये क्या है, ये एक स्क्वायर matrix है, ओके, स्क्वायर matrix है, matrix. तो इसका जो ट्रांसपोज होगा उसको हम लोग जनरली ए डैश से भी दिखाते हैं और इस तरीके भी से लिख देते हैं ए टी, इसको बोलते हैं transpose of A, transpose, okay, क्या बोलते हैं, ट्रांसपोज। किसका, ट्रांसपोज ऑफ matrix ए, या जनरली बोल देते हैं ट्रांसपोज matrix बोल देते हैं, कोई भी अगर matrix दी हुई है। इसके आगे हम लोग डिस्कस करते हैं, अगर कोई भी matrix दी हुई है तो उसकी सिमेट्रिसिटी देखेंगे। क्या देखेंगे, सिमेट्रिक है कि नहीं है। सिमेट्रिक मतलब कि अगर इस matrix ए की कौन सी matrix जो होगी सिमेट्रिक होगी, और इसी की सिमेट्रिक matrix हो गई, और इसी का जो होता है उल्टा होता है, विलोम यहाँ पे होता है, अपोजिट होता है, स्क्यू सिमेट्रिक। क्या होता है, skew symmetric, skew symmetric, okay. फिर इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, इतना देखने के बाद एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन क्या देखेंगे हम, addition and multiplication, addition and multiplication of matrix, okay. अगर कोई भी दो matrix दी हुई हैं तो उनका जोड़ क्या होगा ए और बी, और उनका मल्टीप्लाई क्या होगा ये, ये जनरली इसको हम लोग लिखते हैं ए डॉट बी, ओके। तो उनका matrix क्या है वो भी देख लेंगे, सॉरी उनका मल्टीप्लिकेशन क्या है और उसका जो है एडिशन क्या है। तो ये हो गया एडिशन और ये हो गया मल्टीप्लिकेशन, ओके। अब इसके आगे हम लोग देखते हैं स्केलर मल्टीप्लिकेशन। क्या देखेंगे, मल्टीप्लिकेशन में ही हम लोग देखेंगे, इसी मल्टीप्लिकेशन में ही क्या हम लोग देखेंगे, स्केलर मल्टीप्लिकेशन। क्या देखेंगे, स्केलर मल्टीप्लिकेशन। अगर कोई भी matrix, अगर कोई भी ये क्या है स्क्वायर matrix है, इसमें हमने क्या किया, किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई कर दिया, अल्फा से मल्टीप्लाई कर दिया, तो होगा क्या, सपोज that अगर कोई भी matrix है उसके एलिमेंट क्या है, इस तरीके से एलिमेंट दिए हैं, अगर उसमें हम लोग अल्फा से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए अल्फा हो जाएगा, ये यहाँ पे हो जाएगा बी अल्फा हो जाएगा, यहाँ पे सी अल्फा हो जाएगा, यहाँ पे डी अल्फा हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगी, इस तरीके से स्केलर मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या करेंगे, जो भी अब एडिशन जो हमने देखा हुआ था उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, प्रॉपर्टीज आप एडिशन देखेंगे, ओके, स्केलर मल्टीप्ली स्केलर मल्टीप्लिकेशन देख लिया। फिर उसके बाद नॉन कम्युनिकेटिव, एक चीज़ ये भी है, अगर कोई भी दो matrix दी हुई हैं, एक एक matrix दिया हुआ है, उनका अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो ये जो होता है always not equal to B dot A, that is कहने मतलब है जो भी matrix का मल्टीप्लिकेशन होता है वो नॉन कम्युनिकेटिव होता है। ये बात समझ में आई। जनरली जितनी भी नंबर्स होती हैं वो क्या होती हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करती हैं।
कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करती हैं। इसका कहने का मतलब ये है अगर कोई भी दो नंबर्स दी हुई हैं तो उनका x into y equal to y into x होता है, लेकिन इन केस ऑफ matrix क्या होता है, ये केस नहीं होता है, तो उसको बोलते हैं, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, नॉन कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। क्या बोलेंगे, non commutative, commutative, okay, non commutative property, यानी कि क्रम विनिमय नियम को फॉलो नहीं करेगी। ठीक, अब इसके बाद कुछ देख लेंगे कि एलिमेंट्री कुछ रो हैं, कॉलम्स हैं, तो इन सब चीज़ों को देखने के बाद अब हम लोग आगे आते हैं। Determinants में क्या-क्या पढ़ना है हम लोग देख लेते हैं कि determinants में कुछ चीज़ें और भी अगर हम लोग देखें तो जैसे कि अगर matrix है तो उसकी सब matrix कैसे निकालेंगे। अगर कोई भी matrix दिया हुआ, जैसे उसमें syllabus में दिया भी था कि सब matrix कैसे निकालेंगे, तो उसको भी हम लोग देख लेंगे syllabus जैसे हम लोग जो है स्टार्ट करेंगे लेक्चर को। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग डिटर्मिनेंट के बारे में, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं सारणिक। Determinant, M A N T, okay, determinant. Spelling सही से देख लीजिएगा क्या है, डी आई, डी आई नहीं है, एक मिनट, डी ई है, D E T E R, determinant, M A, ये डिटर्मिनेंट है, क्या है, सारणिक। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, जो डिटर्मिनेंट होता है इसके लिए जिस भी matrix से बनेगा, ये क्या है, अगर ये suppose that A B C D ये matrix है, इसका जब हम कन्वर्जन करेंगे किसमें, डिटर्मिनेंट में, तो ये इस तरीके से हो जाएगा A B C D, okay. जो matrix होती है वो रेक्टेंगुलर स्क्वायर दोनों होती है, लेकिन जो डिटर्मिनेंट होता है वो ऑलवेज स्क्वायर matrix से ही बनेगा। बात समझ में आ रही है ना? जो है हमेशा डिटर्मिनेंट जो होगा वो स्क्वायर matrix से ही बन करके तैयार होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं syllabus में। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे माइनर्स पढ़ेंगे। जैसे कोई भी अगर इस तरीके से A B C D E F G H I, ये क्या है, डिटर्मिनेंट है। तो जब कभी भी हम इस तरीके से पढ़ेंगे, यानी कि जब फर्स्ट रो ये क्या है, ये सेकंड रो ये क्या है, इस तरीके से बोलेंगे इसको माइनर, यानी फर्स्ट माइनर। जब ऐसे ऐसे बोलेंगे तो ये क्या है, फर्स्ट माइनर। अब जब इस तरीके से अगर इसको हम लोग ना ध्यान दें, अगर इस तरीके से करते हैं तो इसको बोलेंगे हम लोग क्या बोलेंगे, सेकंड माइनर। तो इस तरीके जो होंगे वो क्या है, सेकंड माइनर हो जाएगा। फिर इसके बाद अगर हम लोग देखेंगे तो इसको भी हम लोग ध्यान से बाद में देखेंगे, ये क्या है, ये क्या है, थर्ड माइनर। तो कहने का मतलब माइनर के बारे में बात करेंगे। फिर इसके बाद क्या है, को फैक्टर, इसको हम लोग बोलते हैं सहखंड। किसको, को फैक्टर, इसको हम लोग भी डिस्कस करेंगे, को फैक्टर के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे।
फिर इसके बाद जो है कुछ एप्लीकेशंस हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और इसी कोफैक्टर की इसी सारणी की सहायता से, डिटर्मिनेंट की सहायता से area of triangle find out करेंगे। क्या फाइंड फाइंड आउट करेंगे? एरिया ऑफ ट्रायंगल। क्या फाइंड आउट करेंगे? Area of triangle, area of, ऐसे लिख दें, area of triangle find out करेंगे। ओके, और फिर उसके बाद क्या करेंगे, कोई इस जब हमको फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग एडजॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। किसके बारे में? एडजॉइंट, एडजॉइंट, ओके, एडजॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, डिस्कस क्या करेंगे कि इनवर्स ऑफ matrix, जो हम लोग पढ़ चुके हैं, इनवर्स ऑफ matrix, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। क्या करेंगे? Inverse of matrix, inverse of matrix के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और फिर उसके बाद जो है क्या करेंगे हम लोग, कंसिस्टेंसी एंड इनकंसिस्टेंसी ऑफ जो भी कोई भी लीनियर इक्वेशंस होंगी, वन टू थ्री जितनी भी लीनियर इक्वेशंस होंगी, जो भी लीनियर इक्वेशंस दी हुई होंगी, लीनियर इक्वेशंस जो दी हुई होंगी, जो गिवन होंगी, उन लीनियर इक्वेशंस की हम लोग क्या चेक करेंगे, उनके सोल्यूशन की कंसिस्टेंसी चेक करेंगे। कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी किसकी, सॉल्यूशंस की, सॉल्यूशन ऑफ, सॉल्यूशन ऑफ या consistency and inconsistency number of solutions of linear equations. Okay, जो भी लीनियर इक्वेशंस दी हुई होंगी तो जो उनके सॉल्यूशंस होंगे उन सॉल्यूशन की कंसिस्टेंसी और, और इनकंसिस्टेंसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। कंसिस्टेंसी के ही दौरान ही इसमें यह भी आ जाता है कि जो भी सोल्यूशन, जो भी लीनियर इक्वेशंस के जो भी दिए हैं उनके सॉल्यूशंस फाइंड आउट करेंगे। ओके, तो इस तरीके से इतनी चीज़ें हैं जो है हम लोग कुछ आगे पीछे करके जो है हम लोग जो है स्टडी करेंगे। और कभी-कभी कॉन्जुगेट भी आ जाता है, कॉन्जुगेट matrix, किसके बारे में, कॉन्जुगेट matrix, कॉन्जुगेसी, कॉन्जुगेसी भी बोल सकते हैं या कॉन्जुगेट ऑफ matrix, कॉन्जुगेट अगर कोई matrix दिया उसका कॉन्जुगेट क्या होगा। ओके, तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा नहीं आएगा। और कॉन्जुगेट ट्रांसपोज हो सकता है। अब जो है माइनर ऑफ matrix तो बता ही चुके हैं। एक चीज़ और छूट रही है, रैंक ऑफ matrix. क्या है? रैंक ऑफ matrix, ये रैंक ऑफ matrix, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, पता नहीं कैसे छूट गया। Rank of matrix, elementary matrix, इसके बारे में हम लोग देख लेंगे। ओके, तो इतना ही है और इससे ज़्यादा तो कुछ आएगा नहीं। आ, सब कुछ तो हो ही चुका है, इक्वलिटी हो गई है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ matrix हो गया है और जो है एडिशन हो गया है और एडजॉइंट ऑफ स्क्वायर matrix हो गया है, इनवर्स हो गया है, डिटर्मिनेंट हो गया है। इन सब चीज़ों का हम लोग डिस्कशन करेंगे और कुछ प्रॉपर्टीज जो होंगी उनके बारे में भी हम लोग क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। और I hope आप लोग जो है अब syllabus जो है थोड़ा सा दिमाग माइंड में जो है सेट होता गया होगा। तो सबसे पहले syllabus को समझना है कि syllabus में है क्या क्या चीज़ें, और फिर चाहे वो हिंदी के फॉर्मेट हो, फिर चाहे इंग्लिश के फॉर्मेट में syllabus हो, तो आई होप समझ में आया होगा। और आप लोगों से थोड़ा सा मैं जो है इसको ट्रैक में लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो एक थोड़ा सा सजेशन भी है और एक रिक्वेस्ट भी है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करने वाला मैटर मैं आप लोगों से कभी कहूँगा कि नहीं, लाइक कीजिए, बस सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि मैं जैसे ही वीडियो डालूँ आप लोगों तक पहुँच सके उसका नोटिफिकेशन। और जो भी हो उसका सजेशन है कमेंट में दे दीजिएगा। और एक चैनल भी हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है, टेलीग्राम चैनल, तो उसको भी आप लोग डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसका लिंक, तो आप लोग वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। अभी आज ही न्यूली जो है स्टार्ट हुआ है। तो फ़िलहाल आप लोग चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, और जिससे कि मैक्सिमम लोगों तक पहुँच सके और आप लोग भी जो है इंटेंशनली जो है इसको जो है स्टडी कर सकें। Okay, thank you, take care.